Hi guys, welcome to question bank craft. आज हम अपने प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए Gota और fur का यूज करके बहुत ही सुंदर सी heavy सी पोशाक बनाने वाले हैं। इस पोशाक में यहाँ पे हम Gota का यूज करेंगे और साथ में जो fur हम इस्तेमाल करेंगे वो भी मैं खुद ही आपको बनाना सिखाऊंगी इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं। और गाइज आज की जो ये पोशाक kanhaji के लिए बनेगी ये हम स्क्वायर शेप में बनाएंगे। इसका बेस हमने स्क्वायर शेप में रखा है। तो ये यहाँ पे मैंने चार नंबर के kanhaji के अकॉर्डिंग पूरी पोशाक के लिए कटिंग कर ली है। ये kanhaji की पोशाक का बेस है जिसके लिए बुकरम को स्क्वायर शेप में कट किया और उसके ऊपर मैंने रेड कलर का साटन फैब्रिक अप्लाई किया है। यहाँ पे आपको स्क्वायर बेस में ये वाला जो हिस्सा होता है, बेसिकली सर्कुलर बेस में जिसे हम डायामीटर बोलते हैं, वो कैसे लेना होता है। जैसे कि सर्कुलर बेस में चार नंबर के kanhaji का डायामीटर आता है आठ इंच का, तो यहाँ पे इसका ये वाला जो नाप है वो आठ इंच है। उस हिसाब से आपको स्क्वायर कट करना है अपने kanhaji के अकॉर्डिंग। और चोली के लिए यहाँ पे देखिए बुकरम की स्ट्रिप के ऊपर हमने रेड कलर का फैब्रिक पेस्ट किया है, वही साटन का कपड़ा है। इसकी लेंथ यहाँ पे सिक्स इंच है और इसकी विड्थ यहाँ पे वन इंच मैंने ली है। साथ में यहाँ पे पोशाक के डेकोरेशन के लिए हमने यूज किया है ये Gota. ये देखिए पतले वाले गोटे का मैं यूज करूंगी। और fur बनाने के लिए यहाँ पे हम साटन रिबन का यूज करेंगे। ये मेरे पास इस तरीके का चौड़ा साटन रिबन है जिसका मैं यूज करूंगी fur बनाने के लिए। तो गाइज अब यहाँ पे मैंने पतला वाला Gota ले लिया है और यहाँ पे आपको स्क्वायर्स बनाने हैं। मैं एक बार बता देती हूँ कैसे करना है। यहाँ से हमें स्टार्ट करना है, उसके बाद जैसे नॉर्मली ड्रेसेस में ये हम इस टाइप से मोड़ते हैं वैसे करना है। फिर ये यहाँ लेना है, उसके बाद यहाँ पे भी सेम ऐसे ही मोड़ना है। बस आपको बेसिकली स्क्वायर बनाना है प्रॉपर, यहाँ पे गैप लेते लेते इसको इस तरीके से रख के इस टाइप से एक स्क्वायर बनेगा। इसी तरीके के मैं यहाँ पे करीबन इस तरफ तक बाउंड्री तक यहाँ पे स्क्वायर्स बनाऊंगी। और ये देखिए गाइज यहाँ पे इस तरीके से हमने Gota लगा लिया है। ये देखिए ये मैं आपको एकदम पास से दिखा रही हूँ। यहाँ पे हमने Gota के तीन लेयर्स लगाए हैं। ये आपके घेरे के साइज के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आपका घेरा छोटा है तो दो लेयर्स में भी आपका काम हो जाएगा और अगर इससे भी बड़ा है तो आप फोर या फाइव भी लगा सकते हैं। तो गाइज अब यहाँ पे मैंने ये इस तरीके की बहुत ही ब्यूटीफुल सी एक Gota की लेस ली है। ये देखिए ये बहुत ही सुंदर यहाँ पे इस टाइप का एक चौड़ा सा Gota है जिसका हम यूज करेंगे इस पोशाक की सजावट के लिए। और गाइज यहाँ पे एक चीज मैं और मेंशन करना चाहूंगी कि पहले मैंने kanhaji की पोशाक सजाने के लिए लेसेस खुद बनाना भी सिखाया है, जहाँ पे हमने Gota की भी पर्टिकुलर दो या तीन लेसेस बनाई बनानी सिखाई थी। उनके लिंक्स भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो आप लोग जो इस टाइप का ये सीधा Gota होता है ना, इससे इस टाइप की बहुत ही सुंदर सुंदर लेसेस तैयार कर सकते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से उन वीडियोस को जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए मैं इस पोशाक को कैसे डेकोरेट कर रही हूँ इसका यूज करके। एकदम यहाँ पे किनारे से मैं इसको कुछ इस तरीके से अप्लाई करूंगी। ये देखिए यहाँ पे हम इस तरीके से मोड़ देंगे और फिर पूरे में इस टाइप से ये लगेगा।
ये देखिए गाइज़ यहाँ पे ये जो हमारी पोशाक का घेरा था उसके किनारे पे मैंने ये वाला Gota अप्लाई कर लिया है। और अब मैं आपको fur बनाना सिखाऊंगी, जिसके लिए जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया था कि हम साटन रिबन का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने चौड़ा वाला साटन रिबन लिया है। और अब जैसे नॉर्मली साटन रिबन से रेशे निकलते हैं ना, हमें वही निकालने हैं, वही हमारे fur की तरह काम करेंगे इस पोशाक की डेकोरेशन में। तो यहाँ पे देखिए आप कुछ इस तरीके से करते हुए सबसे पहले तो ये जो थ्रेड निकलते हैं ना, इनको आप इस तरीके से पूरा ऐसा करके निकालने का ट्राई कीजिए। ये देखिए किनारे से इस टाइप से। और उसके बाद यहाँ पे हो सकता है कि आप थंब से भी इनको शिफ्ट कर सकते हैं, बट उसमें थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होगा, तो आप किसी भी नुकीली चीज़ का यूज़ कर लीजिए। यहाँ पे मैं यहाँ निडल आपको ज़्यादा प्रेफर करूँगी, आप चाहें तो पेन का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम हल्का हल्का इसको बाहर की तरफ निकालते रहेंगे। बहुत ही यूनिक आइडिया है, आप भी अपने kanhaji की पोशाक को सजाने के लिए इस टाइप के fur वगैरह तैयार कर सकते हैं। ये देखिए सिंपली इस तरीके से हमें निकालना है इसको, ऐसे करके पूरे हमें धागे निकालने हैं इस रिबन के। ये देखिए गाइज यहाँ पे ये जो साटन रिबन था इसके रेशे हमने इतने निकाल लिए हैं। अब आपको नॉर्मल वही स्टिचिंग थ्रेड ले लेना है और इसको इस तरीके से यहाँ से इकट्ठा करके जितना आपको इसको घना बनाना उतना आप रख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से हम इसको इस थ्रेड से टाई कर देंगे। ये देखिए गाइज यहाँ पे इस तरीके से हमने टोटली फोर fur तैयार किए हैं। आप अपने पोशाक के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मुझे जो है ना बेसिकली स्क्वायर शेप की पोशाक है, तो ये जो इसके ये वाले पार्ट्स है ना, मुझे सिर्फ यहीं पे इसको लगाना है। आप चाहें तो ज़्यादा भी बना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये देखिए गाइज यहाँ पे इसकी जो चारों पार्ट्स हैं वहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको भी इन फर्स को अप्लाई करना है। और अब हम इसको फोम फ्लावर्स की मदद से डेकोरेट करेंगे। तो अब यहाँ पे गाइज हमने फोम फ्लावर्स लिए हैं थ्री डिफरेंट कलर्स के। यहाँ पे मैंने लाइट पिंक, येलो और ब्लू कलर के फोम फ्लावर लिए हैं। आप चाहें तो अपने पोशाक के बेस के मैचिंग भी ले सकते हैं, सेम कलर्स में ले सकते हैं, मल्टीपल कलर्स में भी ले सकते हैं। जैसे मैंने तीनों यहाँ डिफरेंट कलर के ले लिए हैं। और अब जो ये पोशाक का आगे वाला हिस्सा है यहाँ पे कैसे लगाना है वो मैं आपको बता देती हूँ। बाकी तीन तरफ भी आप सेम मेथड से लगा लीजिएगा। तो सबसे पहले देखिए गाइज ये हमारा इस तरीके का ओपन वाला हिस्सा है, कट वाला हिस्सा है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, मैं एक फोम फ्लावर यहाँ लगाऊंगी, उसके बाद दूसरा वाला मैं इस वाले पे लगाऊंगी और ये जो थर्ड वाला है इसको मैं ये ब्लू वाले के पास यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट करूंगी कि ये एक देखिए दिखने में ट्रायंगल की तरह भी लगेगा और ये कट वाले इससे अच्छे से इस पे ओपन भी होंगे। दो यहाँ स्टिक हो जाएंगे, एक यहाँ स्टिक हुआ हुआ रहेगा, तो ये ऐसे ओपन भी हो जाएगा। ये देखिए गाइस यहाँ पे हमने फोम के फ्लावर्स ट्रायंगल के फॉर्म में लगा लिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पे डेकोरेशन के लिए कोई भी चीजें यूज कर सकते हैं। आप बड़े-बड़े पैच बना के भी यहाँ पे लगा सकते हैं, प्लस आप कपड़े के फूल बना के भी यहाँ पे लगा सकते हैं। और इन केस अगर आपके पास पोलन्स भी अवेलेबल हो तो आप उनको भी फ्लावर्स के बीच-बीच में लगा सकते हैं, वो भी बहुत सुंदर लगेंगे।
चोली के लिए तो गाइस सेम ही फॉर्मेट है जैसा हम बाकी ड्रेसेस में भी करते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने बुकरम की स्ट्रिप ली थी, उस पर सेम यही रेड कलर का साटन फैब्रिक अप्लाई किया है। उसके बाद सेम यही हमने पतला वाला Gota इसके एक एक तरफ़ लगा दिया है। इसे मैंने वी शेप में ज्वाइन कर लिया और अब सिंपली इसे हम घेरे के साथ अटैच कर देंगे। और ये देखिए गाइज़ यहाँ पे हमने अपनी चोली को भी इस तरीके से अटैच कर लिया है। ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर सी हमारे लड्डू गोपाल जी की पोशाक बन के तैयार है। ये देखिए गाइज़ ये मैं आपको एकदम पास से दिखा रही हूँ। इसे बनाने के लिए हमने मोस्टली यहाँ पे Gota और इस तरीके के जो मैंने आपको fur बनाने सिखाया उनका यूज़ किया है। ये जो fur आज मैंने आपको बनाना सिखाया, इनकी क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। आप चाहें तो पूरी बाउंड्री पे भी इनको लगा सकते हैं। फ्लावर्स को भी स्ट्रेट आप पूरी बाउंड्री पे लगा सकते हैं। गाइज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएँ कि ये पोशाक आपको कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें रोज़ाना इसी तरीके की क्रिएटिव एंड यूनिक वीडियोस को देखने के लिए। ये देखिए गाइस kanhaji वेयर करेंगे तो उनके बैक साइड पे ये वाला कुछ इस तरीके से आएगा। जब भी आप kanhaji को सिंहासन वगैरह पे या जैसे मैंने आपको पहले टेबल चेयर भी kanhaji के लिए बनाना सिखाया है, मुड्डा चेयर वगैरह तो अगर आप किसी मुड्डा चेयर पे या फिर सिंहासन पे, सोफा पे किसी पे भी kanhaji को बिठाएँगे तो ये उनके बैक साइड पे कुछ इस टाइप से आएगा। हमारे kanhaji बहुत ही सुंदर लगेंगे इस पोशाक को पहनने के बाद। तो गाइज़ मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के अमेजिंग से किसी भी क्राफ्ट ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए bye take care Hare Krishna, Radhe Radhe. Thanks for watching.